Hello guys, A League का आज का match Central Coast Mariners FC versus Western United FC के बीच में होने वाला है। तो चलिए इस मैच का न्यूज़ देखते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना। क्यों इंपॉर्टेंट है? कंफर्म लाइनअप्स और फाइनल टीम्स टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आएगा टेलीग्राम चैनल पे ही आएगा। और जो भी मैचेस मैं खेलता हूँ मैक्सिमम मैचेस की टीम्स टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बेनिफिशियल है। ज्वाइन कैसे करना है, सिंपली जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना है। After line up final team Telegram channel पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा। तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। सिंपली जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। तो फिर से एक बार आपको नोटिफाई कर देता हूँ, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि after line up final team Telegram channel पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा। तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। सिंपली जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। अगर लिंक नहीं काम किया तो सिंपली टेलीग्राम पे आके सर्च कर सकते हो, एट द रेट देके SARIFMAX सर्च करोगे, SARIFMAX की चैनल आपको दिख जाएगा। Twenty four thousand plus subscriber already join हो चुका है। अब भी ज्वाइन करो, फ्री में बेनिफिट्स उठाओ। तो सर्च करते हुए भी आप ज्वाइन कर सकते हो, आप लिंक के थ्रू से भी ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिलेगा और सर्च करोगे तो at the rate SARIFMAX search करोगे आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। उसी टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लेना। जो भी अपडेट्स आएगा यहाँ पर ही आएगा, जो भी after line up final team आएगा टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा। तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लो। तो चलिए न्यूज़ देखते हैं। सो न्यूज़ स्टार्ट करते हैं दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म और हेड टू हेड रिकॉर्ड से। Central Coast Mariners last five matches में दो मैच विन किया है, दो मैच में लॉस फेस किए हैं और एक मैच में ड्रॉ किए हैं। वेस्टर्न यूनाइटेड का रिसेंट फॉर्म बहुत ख़राब चल रही है, लास्ट के पांचों मैचेस में लॉस फेस किए हैं और एक भी मैच में विन नहीं कर पाए हैं। और गोल की बात करूँ तो सिर्फ और सिर्फ लास्ट दो मैच में गोल किए हैं। तो अटैकिंग ऑप्शन भी उतना अच्छा वर्क नहीं कर रहे, सिर्फ एक ही प्लेयर पे ऊपर डिपेंड है, वो है डिनामेंटी। तो बहुत ख़राब सिचुएशन अभी चल रही है वेस्टर्न यूनाइटेड का। रिसेंटली जो हेड टू हेड मैचेस हुआ था वहाँ पे वेस्टर्न यूनाइटेड वन नील से जीते थे, अनएक्सपेक्टेडली सेंट्रल कोस्ट माइनर्स हारे थे। सो, देखो फुटबॉल मैच में कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन अगर आप बेसिक्स देखोगे तो ओवरऑल सेंट्रल कोस्ट माइनर्स इस मैच में फेवरेट है और ऑन द पेपर भी फेवरेट है। मेरे नज़रिए से भी सेंट्रल कोस्ट माइनर्स इस मैच में फेवरेट है। अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो यहाँ पे Western United slightly better performance put up किया है। लास्ट फाइव मैचेस में थ्री मैच विन किया है, सेंट्रल कोस्ट ने दो मैच विन किया है।
तो हेड टू हेड में अच्छी परफॉर्मेंस करते हो वेस्टर्न यूनाइटेड, तो हल्के में मत लेना। बोथ साइड स्कोर मुझे लगता है इस मैच में होगा, दो से ज़्यादा गोल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ सेंट्रल कोस्ट से और एक गोल हाईली मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वेस्टर्न यूनाइटेड से, ठीक है। तो टू वन इस टाइप ऑफ स्कोर शीट आपको दिख सकती है। और ये लीग थोड़ा पुराना लीग हो चुका है, तो जो भी अगर आप फुटबॉल की लीग उठा के देखोगे, जो लीग पुराने होते हैं उस लीग में भर भर के गोल होते हैं, तो एक्सपेक्ट करता हूँ मैं हाई स्कोरिंग का। लेकिन ये लीग एक ऐसे लीग है जीरो जीरो भी जा सकते हैं, तो उसके लिए तैयार रहना, तो डिफेंडर ज़्यादा लेके आप खेल सकते हो। तो चलिए बात कर लेते हैं पॉसिबल लाइनअप्स दोनों टीमों के, सारे प्लेयर्स के बारे में बताऊंगा, फुल स्टैट्स दूंगा, इन्फॉर्मेशन दूंगा, पोजीशन बताऊंगा, कौन सा प्लेयर क्या करते हैं। बेसिकली मैं क्या बताता हूँ, पेनल्टी टेकर कौन है, फ्री किक टेकर कौन है, टैकलिंग इंटरसेप्शन में माहिर कौन है, और कुछ प्लेयर्स मैं ऑप्शन दे देता हूँ, उनमें से ही आपको अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएगा। सो पॉसिबल लाइनअप से स्टार्ट करते हैं वेस्टर्न यूनाइटेड से। गोलकीपर्स में रायन स्कॉट खेलते हुए दिखेगा, डिफेंस में टॉमकोई इमाई, एरॉन कल्वर, ब्रैंडन हमील और कॉनर पेन। मिडफील्डर्स में आपको जेरी स्कोटिस खेलते हुए दिख जाएगा, साथ में डायलन पीरी से स्टेफन लुस्टिका, इकर गुटेस्केना लास्ट मैच में गोल स्कोर किए थे, लैचलैन वॉल्स और ऊपर आपको इस टीम का मेन प्लेयर एलेसांद्रो डिनामेंटी खेलते हुए दिख जाएगा। इस टीम से फ्री किक कॉर्नर टेक करेगा डिनामेंटी, वैन पेनाल्टी भी लेते हैं डिनामेंटी, तो भाई ऑन मैन आर्मी है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए परफेक्ट चॉइस है, क्योंकि एक ऐसे प्लेयर है जो सब कुछ करते हैं, गोल हो ना हो आपको पॉइंट्स ये देखे जाएगा। उसके साथ साथ लास्ट मैच में गोल किया था इकर गोटेस का, तो एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन होगा। लैचलैन वॉल्स को मैं फिर नहीं लूँगा। देखो एक प्लेयर्स अगर मेरे को धोखा देते हैं ना, मतलब प्लेयर उतना अच्छा नहीं है, अच्छे पोजीशन पे खेलते हैं लेकिन परफॉर्मेंस उतना अच्छा पुटअप इस सीजन नहीं किए है। लास्ट बार मैं इनको पिक किया था, गंदे परफॉर्मेंस दिए थे, तो मैं इनको नहीं पिक करने वाला हूँ। अगर आपको लेना है ले सकते हो, अच्छे स्ट्राइकर है, लेकिन इस सीजन अभी तक उतना खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए हैं। सो उसके बाद बात करूँ स्टीवन लुस्टे का, उतना खास प्लेयर नहीं है, इनको मैं ड्रॉप करते हुए ही चलूँगा। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। डायलन पियरी से कैसे प्लेयर है, गोल होना हो आपको ट्वेंटी फाइव प्लस पॉइंट देता रहेगा, सेम टू सेम स्कोटिस। तो ये दो प्लेयर्स को मैं सजेस्ट करूँगा स्मॉल लीग में पिक कर सकते हो। डिफेंस में कैसे प्लेयर है, तो हमको ईमाई बहुत अच्छे टैकलिंग इंटरसेप्ट करते हैं, तो अच्छे पॉइंट ये आपको देगा, तो एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। रायन स्कॉट मेरे नज़रिए से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज़्यादा ऑन टारगेट दूसरी टीम सेंट्रल कोस्ट माइनर से रखने वाले हैं। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ, रायन स्कॉट, टॉम कीमाई, डायलन पेरेस, यहाँ पे डिनामेंटी लास्ट मैच से गॉटिस का गोल किया था, तो इनको आप ले सकते हो। स्कोटिस भी अच्छे हैं। डिफेंस में एक और प्लेयर आपको चाहिए तो कलभर को मैं सजेस्ट करूँगा over to Connor Pain. Connor Pain recently जल्दी सब्सटीट्यूट हो रहे हैं, इस वजह से मैं उनको नहीं लेने वाला हूँ। सो इस टीम से ये टॉप पिक है, इनमें से ज़्यादातर प्लेयर्स आपको पिक करना है। तो चलिए बात कर लेते हैं दूसरी टीम की। सो सेंट्रल कोस्ट माइनर्स की बात करूँ, गोल में मार्क ब्रिकिटी है, डिफेंस में Stephen Nigro, Daniel Hall, Kyle Rowles, Jack Chilsby, चारों ही डिफेंडर्स अच्छे हैं। मिडफील्डर्स की बात करूँ तो डैनियल बोमेन, ओलिवर बोजोनिच, ज्ञान स्टेंसेस, जोशुआ निस्बेत। और ऊपर आपको मैट सिमोन, मार्को उड़ीना खेलते हुए दिख जाएगा। मैट सिमोन का रिसेंट फॉर्म थोड़ा पुअर चल रही है, लेकिन one of the best player है पूरे ऑस्ट्रेलियन लीग के। अगर अगर आप हिस्ट्री उठा के देखोगे, Matt Simon one of the best striker है, तो डेफिनेटली अच्छा परफॉर्मेंस पुट अप कर सकती है इस मैच में। आ, सामने बहुत वीक टीम है, सो मैट सिमोन अच्छा ऑप्शन होगा इस मैच में। लेकिन मैट सिमोन पेनाल्टी नहीं लेते, पेनाल्टी लेते इस टीम से ओलिवर बोजोनिस। तो बोजोनिस बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। फ्री किक कॉर्नर टेक करेगा, एक कॉर्नर टेक करते हैं मार्को उड़ीना एक साइड का और एक साइड का कॉर्नर टेक करते हैं मोस्ट प्रॉब्ली चेल्सबी, ठीक है। और फ्री किक भी चेल्सबी ही लेते हैं मोस्टली, ठीक है। ज्ञान स्टेंसेस भी फ्री किक ले सकते हैं। ये दो प्लेयर शेयर करेगा, कोई कंफर्मेशन नहीं है कौन लेगा, ठीक है। इनमें से शेयर करते हैं इस टीम से। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ तो चारों ही डिफेंडर अच्छे हैं। मिडफील्डर्स में बोजोनिस पेनाल्टी करे तो इंपॉर्टेंट होगा। ज्ञान स्टेंसेस अगर आपको अटैकिंग थ्रेट एंड प्लेयर चाहिए तो ज्ञान स्टेंसेस को ले सकते हो। ऊपर मार्को उड़ीना और मैट सिमन दोनों ही ज़बरदस्त प्लेयर है। और ग्रांड लीग में ट्राई करता है बोमैन निस्बेत अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। अगर both side on on score होते और कोई अनएक्सपेक्टेड स्कोरर होते तो ये दो प्लेयर ऐसे हैं जो आपको 25 प्लस पॉइंट ईजिली दे सकते हैं। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ तो यहाँ पे ऑलरेडी मैं बता दिया हूँ, ये चार डिफेंडर साथ में बोजोनिच, मार्को उड़ीना, मैट सिमोन, ये कुछ प्लेयर्स है। ये जो सात प्लेयर है ना बहुत अच्छे हैं, लेकिन अगर आप एक डिफेंडर हटा के एक्स्ट्रा मिडफील्डर ऐड करना चाहते हो तो ज्ञान स्टेंसेस अच्छा हो सकते हैं, आप निस्बेत को भी ट्राई कर सकते हो। तो चलिए बात कर लेते हैं मेरी टीम कॉम्बिनेशन। सो स्टार्ट करते हैं मेरी टीम कॉम्बिनेशन। पहले एक प्लेयर्स के बारे में बात करना ज़रूरी है, वो है डैनियल डी सिल्वा। लास्ट मैच में नहीं खेले थे, अगर ये खेलते हैं तो मास्ट हैव पिक है और यही आपको फ्री किक कॉर्नर लेते हुए दिख जाएगा सेंट्रल कोस्ट माइनर्स से। सो गोल कीपर्स की बात करूँ तो मैं रायन स्कॉट को पिक किया, आपके पास ब्रिक किटी का चॉइस है, आप डेफिनेटली पिक कर सकते हो। और उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर लेना, लाइक से मोटिवेशन मिलते हैं। और चैनल को जो भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो, रेड बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और पास वाला बेल आइकन प्रेस करके रखो। ऐसे ही आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा प्लेयर्स के बारे में, सब कुछ पता चल जाएगा, खुद से टीम आप क्रिएट कर पाओगे। और सबसे इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना, क्योंकि ये जो मैं अभी आपको टीम दिखाने वाला हूँ ये टीम फाइनल नहीं होती, इस टीम में डेफिनेटली कुछ ना कुछ चेंजेस होते हैं। इस वजह से जो after line of final team होगा आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा। तो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको लिंक मिल जाएगा। उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक मिलेगा उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना है। After line of final team Telegram channel पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पे ही आएगा। तो गोल कीपर्स में रायन स्कॉट को लिया हुआ, आपके पास ब्रिक चॉइस है, आप ले सकते हो। मैं टी ई को पिक किया हूँ डिफेंस में, चेल्सबी, रॉयल्स, निग्रो। यहाँ पे अगर खेलते, यहाँ पे टॉनगिक, उसको ऐसे प्लेयर अगर खेलते तो आप पिक कर सकते हो, अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। कॉर्नर पेन भी अच्छे हैं, लेकिन रिसेंटली जल्दी सब्स्टिट्यूट हो रही है, इस वजह से मैं उनको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। मिडफील्डर्स में डिनामेंटी को पिक किया, डैनियल डी सिल्वा बहुत अच्छे प्लेयर है, लेकिन नहीं खेले थे लास्ट मैच में, इस वजह में सो, सो इस मैच में खे, खेलेगा तो मैं डेफिनेटली लूँगा, अभी मैं नहीं पिक किया हूँ क्योंकि लास्ट मैच में नहीं खेले थे। भुजनिस को लिया हूँ, डिफियरिस को मैं पिक किया हूँ, स्टेंसेस को मैं पिक किया हूँ। स्ट्राइकर में मैट सिमोन उडीना को ही लिया हूँ। आपके पास लेचलेन वॉल्स लास्ट मैच में गोल किया था गॉटेंस का, आप ले सकते हो। सो ये मेरा अभी तक का टीम है। कैप्टन ऑब्वियसली मैं जाऊंगा डिनामेंटी के साथ, क्योंकि एक ऐसे प्लेयर है जो आपको कॉन्टीन्यूसली अच्छे परफॉर्मेंस करते हुए दिख रहे हैं, तो ऐसे प्लेयर्स को ही मैं कैप्टनसी दूंगा। वाइस कैप्टनसी मेरा इस टीम का मेन स्ट्राइकर मैट सिमोन रहेगा, लेकिन रिसेंटली परफॉर्मेंस बहुत ख़राब है, तो मैट सिमोन के प्लेस पर आप वाइस कैप्टन किसी को भी ट्राई कर सकते हो। डिफेंस में अगर आपको ट्राई करना है तो चेल्स भी बहुत अच्छा चॉइस हो सकते हैं। सो मेरा captain Dinamenti, vice captain Matt Simon. ये मेरा अभी तक का टीम है। इस टीम में अगर कोई भी चेंजेस होते, कुछ भी अपडेट आते, आपको Telegram चैनल पर अपडेट कर दूंगा। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू से Telegram चैनल पे ज्वाइन कर लो। आफ्टर लाइन अप फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पे मिलेगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो फ्रेंड्स के शेयर करो। थैंक यू, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए।